किसना भाईया इनका पिलोग्राम तो फिट हो गया अब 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 थन्राज की पारी है थन्राज सेट थन्राज बोलो चूब बोलो आपके पास एक कोठी है स्वर्ग नाम की मैं उसे खरीदना चाहता हूँ मगर मैं उसे बेचना नहीं चाहता सोच लिजे मूं मांगे की मत दूँगा मैं फिर भी तैयार नहीं पचास में भी नहीं नहीं अगया वी अगया उससक है आफसे अ आप इतनी जीत कर रहे हैं तो मैं आपका दिल तोड़ू कर नहीं, मगर एक बात पूछूँगा मैं, आप कहीं मजाग तो नहीं कर रहे हैं ना? मैं मजाग नहीं करता है, ठीक है, ठीक है, आप मेरे घर पर रुप्या लेकर आजाएए, मैं सो काख़ात तयार कर वात हूँ, काख़ात मैं तयार करवा चुका हूँ, आपको सिर्फ दस्तकत कर रहा है, मेरे आदमी 90 लाक लेकर भार खड़ा है, जाकर दर्वाजा दो कुछ, ओकिए, एक काम कर यह रखना मत है, मैं भी आता हूं, रखना मत, गुड़ मॉर्निंग, यह रहे आपके कांशार और यह रहे आपके नभगेदा, आदर यह नव, आई, आयाई, आई, आप, आई, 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 पता जला कि मैं 90 लाग पर आकरी मान जाओंगा मुझे आदमी की आवकात का अंदादा है धनराज मैं जानता हूँ कौन कहां कर तूट सकता है ये लीजे हमारे गुजराती में एक कहावत है ति जो आदमी की बात समझ में ना है उसके साथ कभी सौधा नहीं करना चाहिए लेकिन मुझे आपकी बात समझ में आती है इसके लिए मैं आपके साथ सौधा करूँगा क्योंकि इसमें मेरा फाइदा है ये लीजे एक बात मुझे बताईए आपके बाई साथ जमीन के भाव को आस्मान तर पहुंचाना चाहते हैं क्या जी ने उनका पिरोग्राम थोड़ा उल्टा है वो आस्मान पे बैठे हुए कुछ लोगों को जमीन पे लाना चाहते है जी रोकड़ने उदार कले अजी रोकड़ने उदार कले आउँ